फ्रेंड्स, आज फिर से हम एक decoration light बनाने वाले हैं जो कि लिए दीपावली के लिए बहुत ही खास वीडियो है। जब लास्ट में इसका इफेक्ट देखेंगे तो आपको ये कमेंट करके हमें ज़रूर बताना है कि ये कैसी लगी आपको। तो आपने जो प्रोजेक्ट बनाना है, जो light बनानी है, उसके हिसाब से एक साइज़ का एक लकड़ी का टुकड़ा इस तरह से कट कर लेना है, जो कि थोड़ा इधर से बड़ा बड़ा हो और उधर से भी दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा बड़ा हो, ठीक है, ताकि इसके ऊपर अच्छे से इंस्टॉल हो सके। तो अभी आप देख सकते हैं हमने एक ये लकड़ी का टुकड़ा कट कर लिया है और इसको इस तरह से हम रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं इतने आपको ये लकड़ी वगैरह का सामान जो है कारपेंटर या प्लाईवुड वाली शॉप से मिल जाएगा आसानी से। फिर भी अगर आपको कोई इस वीडियो के प्रति कोई सवाल सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो इस तरह से दो फट्टी, दो टुकड़े और कट कट करने हमें, ठीक है। तो हम इसको भी कट कर लेते हैं अभी, तो ये साइड में रख लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स ये जब कट हो जाएंगे तो ये तीन फट्टी बन जाएंगी। मैं आपको अभी दिखाऊं भी गा, ये थोड़ी प्रॉब्लम कर रही है, इसको हम अच्छे से कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक फट्टी ये कट जाएगी, एक तो पहले ऑलरेडी हमने कट कर ली है, अभी दूसरी ये हो जाएगी। ये इस तरह की हमने तीन कट करनी है, ठीक है। ये एक होगी है और दूसरी भी हमने इस इसी के हिसाब से बिल्कुल सेम साइज़ में कट करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये टोटल फट्टी होगी जो हम यूज़ करेंगे, जो टोटल टुकड़े होंगे लकड़ी के, ये तीन टुकड़े हो जाएंगे। फ्रेंड्स इस वीडियो में बहुत सारा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है ये, क्योंकि इसमें मैंने एक शानदार इफेक्ट दिया है लाइटिंग को। तो ये फ्रेंड्स तीन फट्टी होगी, हमने ये कुछ इस तरह से ये एक पेपर लेना है जो कि चिपकता है ये लकड़ी के ऊपर। अगर आपके पास नहीं है तो भी काम चलेगा। अब अभी हमारे पास ये एक पेपर है तो इसको हम लपेट लेंगे इसके बच्चों के चारों तरफ। तो हमने इसका ऊपर का कवर उतार दिया है और लकड़ी को जो फट्टी है एक छोटे वाली, इसको इस तरह से रखना है और फट्टी के ऊपर चिपका देना है, ठीक है। पट्टी को अच्छे से कवर करना है ताकि कोई सलवट वगैरह ना रहे, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमने ये पट्टी के ऊपर बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको चिपका दिया है। आपको अगर ये पेपर की ज़रूरत है तो आप ये जो बुक वाली शॉप होती है वहाँ पे मिल जाएगा आसानी से, वहाँ से जाके आप इसको ख़रीद सकते हैं, ठीक है। और अच्छे से इसको टेपिंग वगैरह जो इसका ऊपर की डिज़ाइनिंग है इसको अच्छे से कीजिएगा, ठीक है। अगर आपके पास नहीं भी मिल रहा है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने बस सिर्फ प्रोजेक्ट पे ध्यान देना है, प्रोजेक्ट ये बनवा लेना है, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये चिपका लिया है। इस ऐसे ही करके हम तीनों की तीनों फट्टियों पे, जो हमने दो छोटी और एक बड़ी फट्टी ली है, उनके तीनों के ऊपर इस तरह से टेप, ये जो पेपर है हमने चिपकाना है। दो फट्टी आप ये देख सकते हैं हमने बना ली है। अभी तीसरी के ऊपर जो बड़े वाली फट्टी है उसके ऊपर भी हम इसको चिपका लेते हैं। जो इसका जो सरफेस है वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए फ्रेंड्स, ताकि अच्छे से दिखे। तो अभी आप देख सकते हैं दो ये और एक ये, तीन, तीनों फट्टियों पे हमने ये पेपर इसको चिपका लिया है, जो कि अच्छा दिख रहा है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा प्रोजेक्ट वाला जो ये ग्लास है इसके साइज़ के हिसाब से इसको सेंटर सेंटर में लेके इसको दोनों साइड फट्टियों को चिपकाना है। दोनों साइड में मेज़रमेंट कर लेना है अपने हाथ से या फिर अंदाजे से कि कौन से साइड सरफेस एरिया क्लीन है उसी साइड इसको नीचे रखना है। लेकिन फ्रेंड्स इसको चिपकाने से पहले मैं आपको एक एलईडी light दिखा देता हूँ, वो बिल्कुल सेंटर में इसको चिपकानी है। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एलईडी light है 12 वोल्ट की। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से आसानी से दस रुपये में या फिर पंद्रह रुपये में एक स्ट्रिप मिल जाती है। इसको आपको क्या करना है, यहाँ से आप कनेक्शन कर सकते हैं और इसके पीछे एक टेप दी होती है फ्रेंड्स, इसकी पे टेप को हम खोल लेंगे। आप ये देख सकते हैं ये टेप दी हुई है, इस टेप को हम उतार लेंगे इस तरह से कुछ और इसको बिल्कुल मेजरमेंट किया था हमने वहाँ पे इसको चिपका देंगे और ये आसानी से, बहुत ही आसानी से चिपक जाएगी। ठीक है, इसके ऊपर एक दो बार हाथ फेरेंगे तो ये हाथ से दबाएंगे तो ये बिल्कुल ही चिपक जाएगी और अच्छे से आप देख सकते हैं ना उतरने का डर रहेगा, कुछ भी होने हुआ। तो फ्रेंड्स अभी हमने ये चिपका ली है और ये दो फट्टी जो छोटे वाली थी लकड़ी के टुकड़े थे उनको हमने कुछ इस तरह से एक ऊपर की साइड है एक नीचे की साइड हमने लगा लेना है। लेकिन कैसे लगाएंगे, हम मेजरमेंट लेंगे कि कितना कितना यहाँ पे है कितना यहाँ पे है और इसके पीछे से इसको कील होती है जो कील या पेच वगैरह से इसको फिट करेंगे। तो हमने ये दोनों की दोनों साइड से मेज़रमेंट कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, पलट के इसको इस साइड से मेज़रमेंट करके यहाँ पे पूरा प्रॉपर तरीके से एम एम साइज में इसको कील मार लेंगे ताकि फट्टी वहाँ पे रुक के रुक जाए। ठीक है, जो लकड़ी का टुकड़ा था वो वहाँ पे होल्ड हो जाए। तो हमने बिल्कुल एक्यूरेट ये क्लीन कर सॉरी मार्किंग करनी है। मार्किंग करने के बाद कोई भी डाउट क्लियर डाउट क्लियर कर लेना आपका कि ये बिल्कुल जो हम कील लगाएंगे वो बिल्कुल उसी के अंदर जाएगी क्या। ठीक है, आपको ये प्रॉपर तरीके से मार्किंग करनी है, ज़रूरी है। अगर नहीं करेंगे तो क्या पता एलईडी light के अंदर लाइट वाली जो स्ट्रिप होती है उसके अंदर भी जा सकती है। तो पीछे से हम जब इसको स्ट्रिप लगा देंगे तो कुछ इस तरह से आपको लग जाएगी ये। और ऐसे ही दोनों की दोनों स्ट्रिप को, जो दोनों की दोनों ये लकड़ी के टुकड़े हैं उनको लगा लेंगे। अभी हमारा जो प्रोजेक्ट है उसको हम ओपन कर लेते हैं। इसमें हमने क्या है, एक ग्लास के ऊपर हैप्पी दीपावली के एक नाम लिखवा रखा है। आप ये ग्लास जो होता है एल्यूमिनियम ग्लास का काम करते हैं, वहाँ पे ये काम करवा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर से एक ये शीशा निकाला है, ग्लास निकाला है, इसके ऊपर हमने प्रिंट करवा रखा है हैप्पी दीपावली। अभी आप देखेंगे तो ये खोल लेते हैं इसको पहले, फिर आप दे आपको दिखाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने इसके ऊपर हैप्पी दीपावली लिखवाया हुआ है। तो ये प्रोजेक्ट जो हम यूज़ करने वाले हैं इसके ऊपर यूज़ करेंगे। हमने ये पट्टियाँ पहले चिपका ली थी क्योंकि हमने मैंने आपको बताया कि पीछे से कील वगैरह लगा लेनी है। तो इसके बीच में जो झिरी बचती है तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने कील लगाई हुई है ये। इसके बीच में जो सेंटर में कील जो झिरी बची हुई है वहाँ पे हमने ग्लास लगाना है। बट उससे पहले हमें क्या करना है, एक बारह वोल्ट का जो फीमेल कनेक्टर होता है फीमेल कनेक्टर होता है जो अडेप्टर का पिन लगती है इसमें, वो लेना है। ये भी आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। और इसको हमने जो स्ट्रिप लगाई थी एलईडी वाली, उसके साथ उसके वायर जोड़ देना है। और जोड़ने के बाद फ्रेंड्स इसके ऊपर टेप ज़रूर कर देना है ताकि ये आपस में भिड़े ना और शॉर्ट सर्किट ना हो, जिससे कि हमारी एलईडी वगैरह ख़राब ना होगी, ठीक है। तो कोई भी, वैसे भी इलेक्ट्रिसिटी का कोई भी कनेक्शन हमें खुला नहीं छोड़ना चाहिए, उसके ऊपर पीवीसी टेप ज़रूर लगानी चाहिए। तो हम इसके ऊपर पीवीसी टेप लगा के इसको अच्छे से टाइट करके इसको ग्लू गन के साथ चिपकाने वाले हैं, ठीक है। अभी ये एक कंप्लीट हो गया है, एक जो पॉइंट है हमारा। अभी हम इसको दूसरे वाले पॉइंट को भी कर देंगे। फ्रेंड्स ये वीडियो देखने के बाद आपको कैसा इफ़ेक्ट देखने को मिला, कैसी ये वीडियो आपको लगी, क्या आपको ये बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है फ्रेंड्स, इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो हम फ्रेंड्स इसको आना क्या करेंगे, एक साइड से ग्लू गन के जो ग्लू गन होती है उसके साथ इसको सेट कर देंगे ताकि ये जो हमारा अडेप्टर वाली पिन है ये हिले डुले ना, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं ये जो पिन है इसको हम ग्लू गन के साथ सेट कर देते हैं इस कॉर्नर में, और जो वो पिन है फीमेल कनेक्टर है उसको भी हम एक साइड में जहाँ पे हमें चार्जर वगैरह जो इसका अडेप्टर लगाना है बारह वोल्ट का, वो लगा सकें आसानी से। तो ये यहाँ पे चिपक गई है और ये जो इसका पिन है फीमेल कनेक्टर है इसको हम यहाँ पे चिपका देते हैं ताकि पिन यहाँ पे लगा सकें, ठीक है। थोड़ी सी ग्लू गन से हम इसको सेट कर देंगे। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल यहाँ पे चिपक गया है, ठीक है। ये हमारा प्रोजेक्ट अभी फट्टियों वाला जो आ, लकड़ी का फट्टी का वाला है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसका फाइनली इसके अंदर हम एक जो हमने प्रोजेक्ट बनवाया है जिस पे हमने हैप्पी दीपावली लिखवाया है, वो जो दो फट्टी लगाई है उनके बीच में इसको डाल देना है अच्छे से, ठीक है। तो चलिए हम इसको डाल लेते हैं, अभी आपको फिर दिखाते हैं, <clears throat> ठीक है। आपको ये फाइनली कुछ इस तरह से फट्टी देखने को मिलेगी, आप देख सकते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, जो ग्लास है हमने जिसके ऊपर हैप्पी दीपावली लिखवाया है, आप अपने हिसाब से कुछ भी लिखवा सकते हैं, happy birthday, happy Deepavali, happy new year, कुछ भी लिखवा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं पड़ता लिखवाने के लिए, सौ सौ रुपये में या फिर डेढ़ सौ रुपये में लिख के दे देता है ग्लास वाला, ठीक है। टोटल कंप्लीट विद विद ग्लास के हिसाब से लिख दे देता है। तो फ्रेंड्स ये इसके अंदर इस तरह से डाल लेना है बिल्कुल सेंटर में और रुक जाएगा ये। और हमें एक अडेप्टर लेना है, ये भी आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की मार्केट से, इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से आपको मिल जाएगा। बारह वोल्ट का अडेप्टर है ये, जो कि हमने जो स्ट्रिप लगाई थी वो भी बारह वोल्ट पे ऑपरेट होने वाली है। ये मेल कनेक्टर है, ये जो कि फीमेल कनेक्टर के अंदर इस तरह से इसको लगा देना है। अभी हम इसका ट्रायल करने वाले हैं। यहाँ पे अभी लाइटिंग वगैरह ऑन है इसलिए इसका खास इफेक्ट नहीं देख देखने को मिल रहा है। अभी हम इसकी लाइट बंद करके आपको फाइनली इसका इफ़ेक्ट दिखाएंगे।
फाइनली इफेक्ट देखेंगे तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगर आपने अभी अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो इस वीडियो का एंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। देखते रहिए, सीखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल YK Electrical. जय हिंद, वंदे मातरम।